हम एडजेक्टिव रीड कर चुके हैं। अब इस चैप्टर की जो एक्सरसाइज है सी वो हम करेंगे। Please look at page number twenty nine. Fill in the blanks with suitable adjective of quantity. Adjective of quantity मतलब यहाँ पर आपको क्वांटिटी वाले जो हमने ऊपर अभी रीड किए थे लास्ट वीडियो में, वो यूज़ करने हैं, जिसमें कि एनी, सम, इनफ, लिटिल इस तरीके के क्वांटिटी बताने वाले एडजेक्टिव यूज़ करने हैं। I have money to spend today. Money जो है उसको हम काउंट नहीं कर सकते, तो हम इसके लिए लिटिल का यूज़ करेंगे। I have little money to spend today. यहाँ हम इसके साथ सम का यूज़ भी कर सकते हैं, लिटिल और सम में से कुछ भी। I need some food. I need some food. मुझे कुछ भोजन की आवश्यकता है। फूड को भी हम काउंट नहीं कर सकते हैं। The child drink enough milk. Enough मतलब पर्याप्त, जितना ज़रूरी था उतना। Fourth is the food was much for the beggar. Much की जगह हम लेस भी यूज़ कर सकते हैं, मात्रा बताने के लिए कम था या ज़्यादा था तो हम यहाँ मच का यूज़ भी कर सकते हैं। सम बॉयज़ केम इनसाइड, कुछ लड़के अंदर आए। Is there a little water in the jug. क्या है, जग में थोड़ा बहुत पानी है, तो हमने यहाँ पर ए लिटिल का यूज़ किया है। डी है टिक द करेक्ट ऑप्शन. यहाँ पर दो ऑप्शन दिए गए हैं, इन पर टिक करना है। Also write whether it is an adjective of number और क्वांटिटी। आपको ये बताना है कि वो संख्या बता रहा है या मात्रा। संख्या बता रहा है तो हम लिखेंगे नंबर, और मात्रा बता रहा है तो हम लिखेंगे क्वांटिटी। देखें, there are forty, forty fifth students in my class. इसमें फोर्टी राइट है, क्योंकि फोर्टी फाइव होता तो हम इसको करेक्ट करते, लेकिन यहाँ फोर्टी फिफ्थ लिख दिया है इसलिए करेक्ट नहीं है। फोर्टी है और ये क्या बता रहा है, संख्या बता रहा है, नंबर बता रहा है, तो हम यहाँ लिखेंगे नंबर। सेकंड है I will need much days to finish this work. Days जो है उनको हम काउंट कर सकते हैं, तो हम इसके लिए किसी निश्चित संख्या का यूज़ करेंगे, तो हम यहाँ लिखेंगे टू। टू ऑप्शन जो है वो सही है, और ये क्या बता रहा है, नंबर। सेकंड में नंबर। थर्ड है could you pass some some या फ्यू शुगर। जो शुगर है उसको हम काउंट नहीं कर सकते, इसलिए हम इसके लिए सम का यूज़ करेंगे, जबकि फ्यू काउंटेबल नाउन्स के साथ यूज़ करते हैं। तो सम जो है वो क्या बता रहा है कि यहाँ पर क्वांटिटी बता रहा है। थर्ड में आएगा क्वांटिटी। फोर्थ है there is little many food for you. Food है उसको भी हम नहीं गिन सकते, इसलिए हम यहाँ पर लिटिल पर टिक करेंगे और इधर लिखेंगे क्वांटिटी। थर्ड में लिटिल। फिफ्थ है there are three sandwich for you. Sandwich है उसको हम गिन सकते हैं, इसलिए हम मच का यूज़ नहीं करेंगे, हम थ्री का यूज़ करेंगे। थ्री के आगे हम क्या बता रहा है, ये संख्या बता रहा है, नंबर बता रहा है, तो हम इसके आगे लिखेंगे नंबर।
सिक्स है he came second to in the competition. Competition में रैंक आती है तो वो आएगा सेकंड, ना कि टू। तो हम सेकंड पे टिक करेंगे। सेकंड जो है वो नंबर बता रहा है या क्वांटिटी, ये मात्रा में बता रहा है कि आप सेकंड नंबर पर आए हो। I know little many about country music. Little जो संख्या है कंट्री के जो म्यूजिक है उसको हम काउंट नहीं कर सकते, इसलिए हम मैनी का यूज़ नहीं करेंगे, हम यहाँ यूज़ करेंगे little. I know little country about country music, ये क्वांटिटी बता रहा है। There is several enough petrol to reach the destination. Several जिन चीज़ों को हम गिन सकते हैं उनके लिए यूज़ होता है और इनफ उनको नहीं गिन सकते हैं, इसलिए हम यहाँ इनफ का यूज़ करेंगे। Enough petrol to reach the destination, ये क्वांटिटी बता रहा है। नाइन ए he gave me little some chocolates. Chocolates जो हैं उनको हम काउंट कर सकते हैं, इसलिए हम यहाँ पर लिटिल का यूज़ करेंगे। सॉरी, इसमें हम सम का यूज़ करेंगे, हम इसको चॉकलेट्स को गिन सकते हैं। I he gave me some chocolates. Little तो मतलब थोड़ी सी, इसको हम नहीं गिन सकते। He has many much dogs in his house. Dogs जो है उनको हम काउंट कर सकते हैं, इसलिए हम इसके साथ मैनी का यूज़ करेंगे। और इसमें क्वांटिटी बताई गई है तो यहाँ पर आपको क्वांटिटी लिखना है। जहाँ पर संख्या बताई जाए, निश्चित संख्या, वहाँ पर हम नंबर लिखेंगे और जहाँ मात्रा बताई जाएगी वहाँ पर हम क्वांटिटी लिखेंगे। ये एक्सरसाइज देखिए, underline the adjective in the sentence given below, tick what each of the describes. आपको यहाँ देखना है कि जो भी सेंटेंस दिया गया है वो क्या डिस्क्राइब कर रहा है। फर्स्ट है hello Aman, are you feeling well today. क्या तुम आज अच्छा महसूस कर रहे हो? ये क्या एज के बारे में बता रहा है, स्टेट अवस्था के बारे में बता रहा है या क्वालिटी गुण के बारे में बता रहा है? तो ये स्टेट के बारे में बता रहा है। फर्स्ट में आपको स्टेट पर टिक करना है। सेकंड है Rani help the old lady cross the road. यहाँ पर साइज बताई जा रही है, एज बताई जा रही है, नेचर उसका स्वभाव कैसा है, उसने मदद की, तो यहाँ पर हम उसका नेचर बता रहे हैं, तो सेकंड में नेचर पर आपको टिक करना है। तो ये स्कर्ट इज प्रिटी है, स्कर्ट बहुत सुंदर है। यह टेस्ट शेप नहीं बता रहा है, ये बता रहा है अपीयरेंस, तो आपको अपीयरेंस पर टिक करना है। Fourth, if the rope is short it will not reach the end. यदि रोप छोटी है तो एंड तक नहीं पहुंच पाएगी। यह इसका शेप भी नहीं बता रहा है, ये क्या बता रहा है, साइज, इसकी साइज क्या है, ना ही इसकी स्पीड बता रहा है। तो फोर्थ में साइज पर आपको टिक करना है। The grey cat sleeping on the mat. यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, मटेरियल। जो ग्रे कैट है वो मैट के ऊपर सो रही है, तो मटेरियल भी नहीं बताया जा रहा है, शेप भी नहीं बताया जा रहा है, यहाँ पर बताया जा रहा है कलर।
Elephants are huge animals. Huge जो वर्ड है वो क्या डिस्क्राइब कर रहा है कि वो उसकी साइज को, तो सिक्स में आएगा साइज। ओके, ये आपको बुक में फिलअप करनी है। Now F exercise, fill in the blanks with any three suitable adjective for each noun, one has been done for you. यहाँ पर जो वर्ड्स दिए गए हैं इनकी एडजेक्टिव्स बताने हैं, मतलब विशेषता बताने वाले थ्री वर्ड्स हमको लिखने हैं। फर्स्ट इन्होंने करके दिया है मैन। मैन की विशेषता बताने वाला शब्द है टॉल, लंबा, स्ट्रॉन्ग और हैंडसम। ये तीन वर्ड्स हम मैन के लिए विशेषता बताने के लिए यूज़ कर सकते हैं। स्वेटर है, स्वेटर के लिए हमने यूज़ किया टाइट, ओल्ड, ब्लैक, मतलब टाइट भी है, ओल्ड पुराना भी है और ब्लैक कलर का है। थर्ड है बिल्डिंग। बिल्डिंग कैसी है? लार्ज है, ब्यूटीफुल है, न्यू है। ये इनकी विशेषता बताने वाले शब्द हैं। आगे के morning, house, book, tree, friend, school, city, इनको आप करेंगे। इनको केवल इनके तीन विशेषता बताने वाले शब्दों में लिखने हैं, जैसे morning, good morning, nice, pleasant. तो इस तरीके के जो वर्ड बताने वाले हैं वो आपको यहाँ पर फिलअप करने हैं। ये एक्सरसाइज आपको करनी है। Thank you.